नमस्ते, स्वागत है आपका Lighthouse Souls में। मैं अभिनव। अ, इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ कि इमोशनल फ्रीडम टेक्निक्स, ठीक है? आपने नाम सुना होगा इमोशनल फ्रीडम टेक्निक्स का। अ, ये क्यों अ, कुछ लोगों पे काम नहीं कर पाती है, ठीक है? क्यों इसका बेनिफिट लोगों को नहीं मिल पाता है? इसका ना एक्चुअली जितना मैं इसमें डीप स्टडी किया ना मैंने, तब मुझे इसका पता चला। देखो मैं देखो EFT जो है ना, EFT एक्चुअली बहुत सिंपल है, ठीक है? लेकिन ये बहुत डाइल्यूट हो चुका है, है ना? बहुत सारे वर्जन्स फ्लोट कर रहे हैं मार्केट में, बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके से EFT को सिखा रहे हैं, सीख रहे हैं, कर रहे हैं, तो उसका जो सैंक्टिटी वो लॉस्ट हो गया है, ठीक है? तो एक्चुअली मैं मैं TFT कौन सा प्रैक्टिस करता हूँ, जो गोल्ड स्टैंडर्ड TFT जो रहता है, जो गैरी क्रेग जो है, जिन्होंने इसको डिस्कवर किया था, ओरिजिनेटर जो है गैरी क्रेग, उनका गैरी क्रेग न्यू थिंक आप सर्च कर सकते हो गूगल में, ठीक है? उनकी अपनी वेबसाइट है, उसमें उन्होंने गोल्ड स्टैंडर्ड EFT ट्यूटोरियल डाला हुआ है और काफ़ी सारे डेमोन्स्ट्रेशन वीडियोस डाले हुए हैं। तो मैं उनके नॉलेज को पूरा फॉलो करता हूँ, मतलब पूरा जो कहते हैं डीप जाके, ठीक है? तो गैरी क्रेग ने बहुत अच्छा सा ये समझाया है कि आपको एक पर्टिकुलर तरीके से करना पड़ता है। ये जो अगर आप EFT tapping क्या है, आप अपने नेगेटिव जो एनर्जी सिस्टम में जो ये थॉट्स है, एनर्जी है इन थॉट्स की, उसको आप ऊपर लेके आ रहे हो और Tapping से उसको क्लियर कर रहे हो, तो उसका एक पर्टिकुलर तरीका रहता है, ठीक है? तो लोग क्या है वो तरीका फॉलो नहीं करते, बस एक एक रैंडम Tapping करते हैं। तो मैंने जस्ट चार रीजंस बनाए हैं। तो आप अगर EFT Tapping कोई आप हीलर हो, कोच हो, या आप एक्चुअली EFT को यूज़ करा है आपने कभी बट आपको इसका यूज़ इतना बेनिफिट मिला नहीं है, तो मैं अब आपको बता रहा हूँ कि क्या चार रीजन है। आप देखो उसमें कहीं आप गलत Tapping तो नहीं कर रहे हो, ठीक है? बहुत हाईली चांस है कि आप गलत तरीके से टैप करते हो, ठीक है? सबसे पहली चीज़, ठीक है, सबसे पहली चीज़ ये है कि SUD को मेजर करते रहना होता है, ठीक है? अपने काम को टेस्ट करते रहना पड़ता है। ये बहुत बहुत ज़्यादा गैरी क्रेग जो है उन्होंने इस चीज़ को हाईलाइट किया है कि अगर आप सपोज़ किसी क्लाइंट के साथ काम कर रहे हो या आप खुद भी टैप कर रहे हो, अपने पे टैप कर रहे हो, अपनी हीलिंग कर रहे हो, और अगर आप बराबर मेजर नहीं कर रहे हो ज़ीरो से टेन के स्केल पे, जिसको SUD स्केल बोलते हैं, तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि अभी कितना है, अ, मतलब जो आपका जो Tapping कर रहे हो उसका क्या रिजल्ट आ रहा है। तो आपको बहुत कंटिन्यूसली मॉनिटर करते रहना पड़ेगा हर Tapping राउंड के बाद में कि अभी मैं अभी मेरा क्या है SUD स्केल, उस हिसाब से आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। लोग क्या करते हैं ना कि उसको मेजर और मॉनिटर नहीं करते, बस है चा, चार पांच राउंड कर ली, that is a wrong approach, ठीक है? तो ये तो पहली चीज़ है कि हर समय SUD को मेजर करते रहे। Second, global versus specific tapping, ये सबसे बड़ी चीज़ है, सबसे बड़ा मिस्टेक है। अब आप बोलते हो कि एंग्जाइटी है मुझे और आप एंग्जाइटी पर Tapping कर रहे हो, तो सबसे पहले ये समझो what Gary tells wants to tell is anxiety तो एक लेबल है, ठीक है? Anxiety is basically a combination of many specific events की जो एनर्जी है उसका कॉम्बिनेशन होके उसको हम एक एंग्जाइटी का लेबल देते हैं। लेकिन आप एंग्जाइटी पे टैप करोगे ना तो आप वो स्पेसिफिक इमोशन की एनर्जी को रिलीज नहीं कर पाओगे। वो बहुत जनरल वे में आपको इसको बोलते हैं टेकिंग द एज ऑफ. अगर कोई बहुत ही ज़्यादा किसी को प्रॉब्लम है तो yes you can do global, इसको बोलते हैं ग्लोबल Tapping. ग्लोबल Tapping करके आप थोड़ा सा क्लियर कर सकते हो एक ईजी स्टेज में, then you go into specific tapping, ठीक है। But what is more important is आप स्पेसिफिक इवेंट्स को टच करो कि सपोज 10 साल पहले, आपको आज भी मेमोरी है, 10 साल पहले आपका कोई बहुत ही खड़ूस बॉस था, उसने आपको कुछ ऐसा बोला, आपको उसकी मेमोरी अभी क्यों है? आप अगर याद करने जाओ तो सबसे पहले वो मेमोरी इसलिए आती है बिकॉज वो मेमोरी अंदर है कहीं पे। तो आप उस स्पेसिफिक इवेंट, मतलब जो व्हाट गैरी क्रे कैसे बोलते हैं इसको, एक स्पेसिफिक मूवी, एक से तीन मिनट की मूवी को आप करो जिसमें कैरेक्टर्स हैं, जिसमें एक इमोशनल क्रिसेंडो है, ठीक है, एक कोई इमोशन है, फियर, एंगर, जो भी कोई इमोशन है। EFT किसके लिए? इमोशनल इश्यूज के लिए। तो, तो वो पर्टिकुलर स्पेसिफिक इवेंट पे जाओ कि उस समय, उस दिन मेरे बॉस ने मुझे बोला, अपने आप को ट्यून करो, ठीक है, ठीक है, वो पर्टिकुलर दिन मैं वहाँ पे था, उसने मुझे ऐसा बोला, ठीक है, उस समय मेरे कलीग्स भी मुझे देख रहे थे, ठीक है, उस समय क्या था, क्या कलर्स, स्मेल्स, कहाँ पे आप थे, ठीक है, कैसा आपको फील हो रहा था, उस पे आप टैप करो, ठीक है। फिर वो जब क्लियर होगा देन यू ऑटोमेटिकली आपका माइंड इतना पावरफुल है, वो आपको नेक्स्ट इवेंट दिखाएगा, आपके जहन में एक दूसरा इवेंट आएगा, देन आप उस पर टैप करो। तो this is called a table top versus table legs metaphor से उन्होंने बताया है। ये मैं अपने EFT का मेरा एक वर्कशॉप है, उसमें मैं ये बहुत डिटेल में सिखाता हूँ, ठीक है। तो आप वो भी अगर आपको इंटरेस्ट हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बेसिकली क्या होता है, anxiety is like a table top, ठीक है, and the various specific events are the table legs. तो आपको करना क्या है, एक एक लेग को तोड़ना है, ठीक है। एक एक लेग को जब आप तोड़ने लगोगे ना तो ऑटोमेटिकली टेबल विल कोलैप्स. तो हम क्या करते हैं, टेबल पे काम करते, तो उसका इतना, उसका मतलब 10 से 20% रिजल्ट आएगा। रियल रिजल्ट निकालना है तो स्पेसिफिक इवेंट्स पे टैप करो। इसलिए गैरी मना करते हैं कि जो Tapping स्क्रिप्ट्स हैं, ठीक है, आप बहुत देखो इंटरनेट पे बहुत सारे Tapping स्क्रिप्ट्स हैं, वो एक स्क्रिप्ट है, अब वो बोल रहा है आदमी, और यूट्यूब वीडियोस हैं जिसमें आप वो, वो बोलते जा रहा है टैप करते करते, आप उस पर टैप करते हो, that will not work because वो आपके थॉट्स आने चाहिए, आपके वो निकलने चाहिए उसमें। आप जब टैप करो ना तो आपके अपने निकलने चाहिए, आपके अपने वर्ड्स निकलने चाहिए। आपको कैसा लग रहा है इस वक्त, फ्रस्ट्रेटेड, इरिटेटेड, कंफ्यूज, क्या आपका है। It's not about what tapping script में वो दे दिया, आप वो टैप कर लिए तो वो रिजल्ट आपको टेन परसेंट रिजल्ट मिलेगा उसका। तो you have to ignore all the tapping scripts, do it on your own, ठीक है। अपने मेंटल टाइम स्कैन करो, इसमें there is something called a personal peace procedure, ठीक है। बहुत अच्छा एक, एक बहुत ही स्ट्रक्चर्ड वे में आप अपना इशू को लेते हो, उस पर टैप करते हो, अलग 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 स्पेसिफिक इवेंट्स पे टैप करते हो, और वो वहाँ आपकी हीलिंग होती है।
ठीक है। देन एक बड़ा मिस्टेक है जो इंटरनेट पे जो इतने सारे हैं, ये लोग क्या बोलते हैं कि एफर्मेशंस दे देते हैं, ठीक है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मैं बहुत अच्छा हूँ, मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। देखो यहाँ डिफरेंस आ, आ गया है, ये ना अलग है थेरेपी, इसमें आप नेगेटिविटी को बाहर निकाल रहे हो, तो पहले आप नेगेटिविटी को तो ऊपर लाना पड़ेगा ना, तो ये हम नेगेटिविटी पे करते हैं, हम ये एफर्मेशंस को अंदर घुसाने के लिए नहीं कर रहे हैं ये, ठीक है। तो ये पूरा मिसकंस्ट्रू हो गया है, ठीक है। EFT को बोल के ऐसा बोलते हैं, एफर्मेशन को ऐसा, ऐसा, ऐसा करो, फिर वो पॉइंट्स भी पता नहीं कोई अलग अलग ही पॉइंट्स करते हैं। ये पर्टिकुलर पॉइंट है, ये EFT में है ही नहीं, अब ये पता नहीं किसने क्या नया पॉइंट निकाल दिया, ठीक है। गैरी क्रेग जो है, जिसका ओरिजिनेटर है, उन्होंने स्पेसिफिक Tapping पॉइंट्स दिए हैं। हाँ, जैसे यहाँ से स्टार्ट होके वो यहाँ से ऐसे जाता है, ठीक है, बट कोई कुछ और ही कर रहा है, यहाँ टैप करके इधर टैप कर रहा है, यहाँ टैप करके इधर टैप कर रहा है, मतलब हर किसी का अपना अलग वर्जन चल रहा है, ठीक है। तो let's kind of learn from the master himself, right, जिन्होंने बनाए हैं, उन्होंने जो दिया है, let's just follow from him, ठीक है। तो you have to bring the negativity up, ठीक है, नॉट पॉजिटिव Tapping नहीं, नेगेटिविटी अप करो, वो क्लियर होगा तो लाइफ में पॉजिटिव भी पॉजिटिव है ना, ठीक है। तो वो इंपॉर्टेंट एक चीज़ है। देन परसिस्टेंट नहीं होते, फोकस नहीं है, ठीक है। एक दो बार कर लिया और क्या होता है, एक दो बार आप जैसे एंग्जाइटी हो गया या पर्टिकुलर कोई इशू हो गया जो कि एक ग्लोबल इशू है, स्पेसिफिक इशू नहीं है, तो आपने Tapping करके कोई ज़्यादा रिजल्ट आया नहीं तो फिर छोड़ देते हैं। नहीं, स्पेसिफिक करो और थोड़ा सा एक स्ट्रक्चर्ड वे में करो। जैसे मैं बोल रहा हूँ EFT पीस प्रोसीजर रहता है, वो आप उस वे से अगर करोगे, अपने स्पेसिफिक इवेंट्स को एक एक करके लिखो, उस पर Tapping करो, एस यू डी मेजर करके चलो और एक एक टेबल लेग को क्लियर करते जाओ, then you will get the real results of tapping. तो वो थोड़ा फोकस्ड वे है, ठीक है। तो मतलब अगर आपको कोई पर्टिकुलर कोई इमोशनल इशू है, एंगर, फियर, कोई इसको हील करना है जो कि इतने सालों से चल रहा है, थोड़ा तो एफर्ट डालना पड़ेगा ना। हाँ, थोड़ा एक रेगुलर बेसिस पे बैठ के आप एक एफर्ट डाल के इसको क्लियर कर सकते हो और आपका लाइफ लॉन्ग क्लियरिंग हो सकता है। बट थोड़ा फोकस और परसिस्टेंस के साथ में करोगे, एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच के साथ में, तो वो अच्छा से होगा। मैं one to one T F T और EFT दोनों हीलिंग सेशंस देता हूँ, तो वो भी आप कर सकते हो, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। या अगर आपको T F T, E F T मेरा वर्कशॉप भी है जिसमें मैं ये पूरा प्रोसेस सिखाता हूँ, EFT का पर्सनल पीस प्रोसीजर कैसे करना है, वो हम लोग लाइव करते हैं। अगर आपको उसमें इंटरेस्ट है तो वो वर्कशॉप का भी लिंक दिया हुआ है, नेक्स्ट वर्कशॉप जब हो तो आप वो ज्वाइन कर सकते हो। तो आई होप इससे आपको क्लैरिटी मिली होगी कि EFT को किस सही तरीके से करना है। अ, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Thank you.